दोस्तों, क्या आप लोग अपने Aadhar card के address या पते को चेंज करना चाहते हैं? बहुत ही ज़्यादा आसान है दोस्तों, आप अपने इस मोबाइल फ़ोन से ही अपने Aadhar card के पते को चेंज कर सकते हैं। एकदम आसान तरीका बताने वाले हैं। अभी तक से आपने हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो मेरे भाई लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले तो आपको माई आधार की वेबसाइट को ओपन करना है। आप लोग किसी भी ब्राउज़र में माई आधार लिख करके सर्च करिएगा, सबसे ऊपर माई आधार की वेबसाइट आएगी। आपको इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है। वेबसाइट पूरी तरीके से ओपन हो जाएगी। फिर यहाँ पे आपको लॉगिन का ऑप्शन नज़र आएगा, इस पर क्लिक करना है और उसके बाद से इसके अंदर आपको अपना Aadhar card का जो नंबर है इसके अंदर फिलअप करना है। ये कैप्चर कोड इसके अंदर फिलअप करके सेंड ओटीपी पे करना है क्लिक। जैसे ही ओटीपी आप लोग सेंड करेंगे, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा। उस ओटीपी को देखिए, यहाँ पे ओटीपी सेंड हो गया है, ओटीपी जनरेशन सक्सेसफुल आ गया। अब उस ओटीपी को सिंपल इस बॉक्स के अंदर आपको फिलअप कर देना है। ध्यान दीजिएगा, ओटीपी की जो वैलिडिटी होती है लगभग पाँच मिनट तक होती है। पाँच मिनट के अंदर अंदर में आपको ओटीपी फिलअप करके सिंपल लॉगिन पे क्लिक करके लॉगिन कर लेना है। लॉगिन पे जैसे ही आप क्लिक करके लॉगिन कर लेंगे, उसके बाद से आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए काफ़ी सारा ऑप्शन नज़र आ जाएगा। आपको address update वाले पे करना है क्लिक। उसके बाद से यहाँ पे पहला वाला जो update Aadhar online है इस पे क्लिक करना है। उसके बाद से आपको प्रोसीड टू update आधार पे कर देना है क्लिक। यहाँ पे देखिए आपको सबसे नीचे Aadhar card वाला जो ऑप्शन है इसको आपको टिक कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको प्रोसीड टू update पे कर देना है क्लिक। उसके बाद से यहाँ पे आपका जो करंट डिटेल्स है, जो इस समय का address है, यहाँ पे शो हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, इसको इग्नोर करना है। यहाँ पे देखिए पूरा आपका डिटेल्स शो हो रहा है, आपको नीचे आना है। यहाँ पे देखिए डिटेल्स टू बी अपडेटेड, तो इसमें क्या करना है, आपको अपने फादर का नाम या फिर कोई अगर लेडीज हैं तो उनके हस्बैंड का नाम यहाँ पे आपको फिलअप कर देना है। तो यहाँ पे नाम फिलअप करने के बाद अब आपको आना है थोड़ा सा नीचे। अब देखिए आपको यहाँ पे हाउस बिल्डिंग अपार्टमेंट में, तो यहाँ पे आपको अपने तरीके से फिलअप करना है। अगर आप लोग किसी गांव के रहने वाले हैं तो इसके अंदर आपको अपने विलेज का नाम एंटर कर देना है। तो चलिए यहाँ पे हम एंटर कर देना है नाम। उसके बाद से यहाँ पे देखिए दोस्तों, आप लोग इंग्लिश में टाइप करेंगे ऑटोमेटिक हिंदी में आ जाएगा। ठीक, अब यहाँ पे देखिए हमने नाम टाइप कर दिया। अब यहाँ पे देखिए स्ट्रीट रोड लेन में इसके अंदर आपका जो भी है एंटर कर दीजिए। अगर आप लोग गांव के रहने वाले हैं तो अपना पोस्ट ऑफिस का नाम इसके अंदर एंटर कर दीजिएगा। तो यहाँ पे अब आपको क्या करना है, एरिया लोकेलिटी सेक्टर, इसको आपको छोड़ देना है। सीधे आपको आना है पिन कोड वाले ऑप्शन में, ठीक है। लैंडमार्क को भी आपको छोड़ देना है, पिन कोड में आना है और अपने एरिया का जो भी पिन कोड है पिन कोड को एंटर कर देना है। एंटर करते ही यहाँ पे और डिटेल्स जो बाकी डिटेल्स हैं ऑटोमेटिक आ जाएंगे। जैसे आपका स्टेट यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक आ गया है और आपका डिस्ट्रिक्ट भी यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगा।
अब फिर आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए विलेज टाउन सिटी, तो आपका जो भी पड़ेगा इसके अंदर से आप लोगों को सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेते हैं। फिर आपको यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद आपको आ जाना है यहाँ पे पोस्ट ऑफिस में। पोस्ट ऑफिस भी ऑटोमेटिक सेलेक्ट हुआ मिल जाएगा। अब यहाँ पे देखिए आपको सेलेक्ट वैलिड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट के ऊपर करना है क्लिक। तो इसके अंदर आपको क्या करना है, यहाँ पे कौन सा प्रूफ आपको लगाना है ये आपको दिखा देते हैं दोस्तों। देखिए यहाँ पे है standard certificate village panchayat head और मुखिया। इस पर हमने पहले से ही वीडियो बनाया हुआ है इस डॉक्यूमेंट को कैसे बिल्कुल फ्री में तैयार करना है। तो चलिए इस वाले डॉक्यूमेंट का जो पीडीएफ है हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। बहुत ही आसानी से दो मिनट में ये डॉक्यूमेंट रेडी हो जाता है दोस्तों। इस पर हमने पहले से ही वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक हम इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे कि इस तरीके से आपको इस वाले डॉक्यूमेंट को, इस एड्रेस प्रूफ वाले डॉक्यूमेंट को रेडी करना है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए हमने सेम टू सेम वही डॉक्यूमेंट लगाया है। अब सिंपल क्या करना है, हमें नेक्स्ट कर देना है। अब नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे आपको इन दोनों बॉक्स पे टिक कर देना है और उसके बाद से अपने एड्रेस को आप, आपका जो नया वाला एड्रेस है अच्छे तरीके से मैच करा लेना है। सब कुछ हिंदी इंग्लिश दोनों में बढ़िया से मैच करा लीजिएगा, पूरा डॉक्यूमेंट सही रहेगा। फिर आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद फिर अगला स्टेप खुल जाएगा। इस वाले बॉक्स पे आपको टिक करना है। उसके बाद से दोनों में से कोई एक पेमेंट गेटवे को सिलेक्ट करके मेक पेमेंट पे कर देना है क्लिक। अब यहाँ पे देखिए पेमेंट वाला ऑप्शन खुल गया है। अब आपको पेमेंट करने को बोल रहा है। यहाँ पे आप चाहें तो सिंपल इस क्यूआर कोड पे स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं। इस पे पेमेंट कर देंगे, पचास रुपये का पेमेंट टोटल करना है। पेमेंट कंप्लीट होते ही देखिए हमने यूपीआई से स्कैन करके पेमेंट कंप्लीट कर दिया है। पेमेंट कंप्लीट होते ही यहाँ पे पेमेंट सक्सेसफुल लिखा हुआ आ जाएगा। दोस्तों अब हमारा काम पूरी तरीके से ख़त्म हो गया है। अब हमें बस दो दिन का वेट करना है। दो दिन वेट करने के बाद आप लोग अपने Aadhar card को डाउनलोड करेंगे तो आपका एड्रेस सक्सेसफुली अपडेट हो जाएगा। अब आपके दिमाग के अंदर अगर कोई कन्फ्यूजन रह गया है तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा।